दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है, हमारा देश भारत इस वक्त दुनिया का नंबर वन डेवलपिंग कंट्रियों में से एक है। वो इस वजह से हो पाया क्योंकि उसने अपने आप को समय के हिसाब से बदला। अगर आप आज भी अपने आप को पुराने टाइम के हिसाब से समझ रहे हैं कि कैश में ही डीलिंग करेंगे, हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन नहीं करेंगे, तो आप समय के हिसाब से पीछे हो जाओगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप समय के हिसाब से, माने कि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन अपने घर पर बैठकर कैसे कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप paytm पे अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, ट्रांजैक्शन अपने घर पर बैठकर अपने किसी भी फ्रेंड को करनी है तो आप कैसे कर सकते हैं। वीडियो के लास्ट में आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट है तो आप कैसे उस अकाउंट को paytm से लिंक कर सकते हैं।
दोस्तों, दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक में जैसे ही आप क्लिक करोगे आप सीधे सीधे इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब आप प्ले स्टोर के इस पेज पे आपको दिखाई दे रहा है paytm का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अब आपको क्या करना है, इस ओपन बटन पर क्लिक करना है। Then आप इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ पर आपको अपना वही फ़ोन नंबर डालना है जो आपका बैंक अकाउंट से लिंक्ड है, तो आपको वही नंबर डालना है और वो फ़ोन नंबर आपका इस फ़ोन में मौजूद भी होना चाहिए। अगर आप अदर नंबर डालते हो तो आपका अकाउंट नहीं बनेगा। तो दोस्तों, आपको अपना नंबर डाल देना है। Then उसके बाद प्रोसीड सिक्योरली का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। आपने इस पर क्लिक कर दिया। अब आपको यहाँ पर परमिशन देनी है अपने फ़ोन को कि एसएमएस और लोकेशन की परमिशन। Then continue पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ आपको फिर से परमिशन देनी है, तो अलाउ कर देना है। Then फिर अलाउ कर देना है मैसेज के लिए। Then फिर अलाउ कर देना है ओनली फॉर this app. उसके बाद अब आप देख सकते हो आप सीधे सीधे इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब आपको यहाँ नो thanks कर देना है या ओके कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, नो thanks कर देंगे। नो thanks करने के बाद अब आप इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब आपके ऑटोमेटिकली एक एसएमएस जाएगा आपके फ़ोन से, तो उसके बाद ये आपका थोड़ा सा टाइम लेगा कि अब जैसे ये आपका मैसेज जा चुका है, थोड़ा सा टाइम लेता है वेरीफाई होने के लिए, पंद्रह सेकंड का समय यहाँ लगता है। यहाँ अब आपको नीचे दिखाई दे रहा है link my bank account number, ठीक है। ऊपर स्किप कर दो पहले, जैसे आप ऊपर स्किप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो स्किप पे कर दे, क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ आपको दिखाई देगा you do it later, तो अब आपको यहाँ do it later पे क्लिक कर देना है। जैसे आप do it later पे क्लिक करोगे तब आप इस पेज पे आ जाओगे। अब आपसे ये बोलेगा कि लॉक the screen, तो आप अभी स्किप कर दीजिए, बाद में इस चीज़ को हम एक्टिवेट करा सकते हैं। अब आप इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। ये paytm का एक ओपन स्क्रीन वाला पेज है, आप यहाँ पे आके इजीली कुछ भी चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं कि scan pay to mobile to self, तो आप इजीली यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। पर हमें अभी पेमेंट नहीं करनी है, हमें अपना अकाउंट ओपन करना है paytm के अंदर। तो मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि आप पेमेंट पर कैसे कर सकते हैं। तो ऊपर प्रोफाइल पर क्लिक करें, then आप देख सकते हो इस पर लिंक बैंक अकाउंट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अब लिंक बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। पहले तो ऊपर आप देख सकते हो आपने जो नंबर डाला है वो आपको शो हो रहा है इसके अंदर।
अब इसके अंदर हम लिंक बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लिंक बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे हम सीधे सीधे इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब हमारे पास ये बहुत सारे बैंक इसमें शो करेंगे, जैसे एसबीआई हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, बहुत सारे ऐसे बैंक होंगे जो इसके अंदर आपको शो होंगे। लेकिन हमें अपना वही बैंक चुनना है जिसमें हमारा अकाउंट है। अगर आपको ऐसे स्क्रॉल करने पर भी आपको आपका बैंक नहीं दिखाई देता है तो ऊपर जो सर्च का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जहाँ एंट्री ऑफ बैंक नेम दिखाई दे रहा है, तो इधर आपको अपना बैंक सर्च कर सकते हैं ईजिली। तो इस पर मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ। जैसे मेरा अकाउंट एसबीआई में है तो मैं S State Bank of India लिखूंगा तो ऑटोमेटिकली इसके अंदर पूरा का पूरा नाम दिखाई दे जाएगा। अब मुझे क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। अब मैं इस पर क्लिक करने के बाद, अब देखते हो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं सीधे सीधे इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाऊँगा। अब ये डायरेक्टली चेक कर रहा है मेरा अकाउंट जो मैंने फ़ोन नंबर डाला है वो एक्टिवेट है कि नहीं है। उस पर बता रहा है कि congratulation your bank account has been added successfully. तो दोस्तों मेरा बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो चुका है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो। ठीक है, ज़्यादा कोई टाइम नहीं लगा, एक मिनट के अंदर मेरा अकाउंट इसके अंदर एक्टिवेट हो गया। इसके अंदर वो भी शो हो रहा है कि मेरा अकाउंट सेविंग अकाउंट है और मेरे अकाउंट होल्डर का नाम भी इसमें शो हो रहा है। सब कुछ इसके अंदर शो हो रहा है, जैसे कि इसमें दिखा रहा है कि हाँ मेरा अकाउंट इसके अंदर एक्टिवेटेड हो चुका है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो, अकाउंट बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। विद इन अ मिनट आप इसके अंदर अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपको एक से दूसरे अकाउंट भी इसके अंदर एक्टिवेट कराना है तो वो भी ऐड अकाउंट पे जाकर आप दूसरे बैंक, जैसे अगर आपका सपोज बैंक ऑफ बड़ौदा में है तो आप उस पर क्लिक करके अपना वो नंबर भी इसके अंदर एक्टिवेट करा सकते हैं।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, comment करें और ऐसे ही वैल्यूएबल कंटेंट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।